इन एक तरफ मोती जी के नेत्रुक्त में भारती जंता पार्टी देश के लिए विकास के लिए जनकल्याण के लिए सुरक्सा के लिए सुसासन के लिए कारे कर रही है और दोस्ते तरफ कॉंग्रेस अपने स्वयम के लिए कारे कर रही है जब लोग सूखा ज्यलते हैंं कॉंग्रेस के नेता पिक्निक मनाने के लिए को जब देश अति वरिष्टी की चपेट में होता हैंसे कॉंग्रेस के लोग तब भी देश छोड़ कर दिपाहर रहते हैं जब देशे के उपर संकट आता है यह अपने घृरों में दुबाग जाते हैं और वायोबेनों कॉंग्रेस नब कास करा सकती है ना सुरक्सा देशाच थी अहीं तो शुशासन देश सकती है और भरत में रहते हैं नहीं नहीं सम्मान कर सकती है कि याद करिये के वले गुधारणी में आपको देता हूं वह यो बैनों पांच साल पहले यहां पे राजस्तान में भारती जंता पार्टी की सरकार्थी जंसमस्याओं का समाधान होता था विकास दिखाई देता था अंक अग पैसा देने के बाद भी सरकार काम नहीं कर रही हैं ती etaanस के कारें अगनि वड़ा पारी का हूँ और अब अपर畫 सुम्हत तो तो में अपराद में नंबर 1 पर में मेरा संवंध्य अपराद में नंबर एक पर उस्ता चारमें नंबर एक पर और सबसे मेंगी बडीली पे टेक्स देने वाला राज्य यहां कि जन्ता है छाप सब्सेक क्वेट देने वाला राज्य ऐदाश्ताने भी और तब कि भी बायों वे छोग ना कि योजना पोँचाने में विफ़ने सरकार संली पैसा प्येंद्र सकार दे है लेकिन उसको जमीनी तहां तर्फ पर उतारने का कारें नहीं कर रही है और क्या हाव है यह तो नहीं अलाज देली को हमने देख चुक्त तो कैसे बरबर हत्या कर दी थी उसकी अधियों भी अधियों अधियों एक तरफ कंग्रेस है जो कंग्रेस कहती है कि देश के संसादनों पर पहला दिकार सब के बाद उतके पहला दिकार मुसल्मान का है लेकिन मोदी जी कहते हैं देश के संसादन पर पहला दिकार गरीब का है किसान का है दलित का है बंचित का है महिलाओं का है हमारे नौजमानों का है और इसके लिए नहीं नारा दिया सब का साथ सब के विकास का कॉंग्रेस किसी समस्या का समादान नहीं कर सकती विकास नहीं कर सकती गड़ी पन्यार नहीं कर सकती है हम आपके आस्ता का भी सम्माण नहीं कर सकते को है कि मुझे रए अगर मौधी जी कि या बीजेपी की सरकार केंडर स्क्रांव राज्य में नहीं होती तो क्या रम मंदिर कि समस्या सब्रदेशं कि अब लोगा चिस वात से खुष है और आज मैं आप सबसे यह फील करने के नहीं कि अब कि भारति जनता पार्टी की डवश्ट इंजन सरकार उत्तर प्रदेश में अपने देखा होगा उत्तर प्रदेश में भीजेपी की सरकार आने के पहले हर दूसरे दिन दंगा होता था कर्फ्यू लगता था और पिसले साड़े च्छे वर्स से सरकार है एक भी कर्फ्यू नहीं लगा एक भी दंगा नहीं हुआ है कि देख रहे हैं आज और राम मंदिर की समस्ट्रा का समाधान ऐसे हो गया जैसे पताई नहीं लगा हो कि राम मंदिर बनने में खुल से ना और यूद्या जाने की इच्छा होती है क्या कि इतने लोगा जाने की इच्छा रखते हैं अभी नंदान आप सब का और मैं इसी नहीं आया हूं आज आपके पास वायोगे नो हमीर सिंग पायल जी को कि आप तीसरी बार तीसरी बार जैपुर पहुंचाईए राजस्थान सब्सक्राइब आपका अश्री बार इनको होना चाहिए और मैं हमीर सिंग जी को को से कहूंगा कि आप भी आपके लिए तो वहादा आसान है कि आफाहिए हमाए म्हामन लेष्वर नायान गुरीजी महाराज हैं पकड़िये उनको गाजियावाद में ही रहते हैं हr कि अबाद जुना खाड़ा के महामंडलेश्वर भी है और बाबा को पकड़िये वाबा के साथ में और पर्तुराम गिरीजी के साथ में और अन्ने पूज्य संतों के साथ में इन सभी भगतों को युद्ध्या का दर्सलुस के बाद कराने की कि जारी करता हूं और आप साहमत है सब लोग सब लोग सेहमत है ना तो मैं आज सवस्तों करके जाओं भाईो में लो आप सब का में बार फिर से विलन इन करता हूं आप सांधे बोलेंगे बारत माता की माता की जैस्त्री राम जैजै